हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो वीडियो मेंस के लिए पेपर नंबर छिहत्तर है, हमेशा की तरह रिवीजन करेंगे। दस मिनट का समय आपके पास और टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। टारगेट आपका ज़्यादा नहीं है, आज है मात्र पैंतीस क्वेश्चंस आपको सही करने हैं। तो जो भी स्कोर बने कमेंट करके बता देना। पहले वाले टेस्ट नहीं देखें तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, और पीडीएफ लेनी हो तो टेलीग्राम पर ये नाम सर्च कर लेना, Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। तो चलिए करते हैं शुरुआत और देखते हैं कि आज आप कितने क्वेश्चन है वो सही कर सकते हैं। पहला है कि प्रिंट करने के लिए शॉर्ट की क्या होगी। अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो किसका यूज़ करेंगे, कंट्रोल प्लस ई पी का। तो कंट्रोल प्लस पी, तो राइट आंसर आपका बी है। और निम्नलिखित में से समुद्र का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? जल्दी है, पारावार भी है, वृद्धि भी है, जलज नहीं है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी सही है। अगला कि अनुज शब्द का विलोम शब्द बता दीजिए। अनुज का विलोम शब्द होता है अग्रज, तो राइट आंसर आपका बी सही है। राजस्थान का कौन सा लोकनाट्य है जिसे मेरू नाट्य के नाम से जाना जाता है? मेरू नाट्य कहते हैं गौरी लोकनाट्य को। ये मेवाड़ में किया जाता है और किसके द्वारा? भील जाति के द्वारा। एकमात्र लोकनाट्य जिसका आयोजन दिन में किया जाता है, तो राइट आंसर आपका सी है। जहां प्रतिवर्ष प्राकृतिक रूप से मिट्टियों का नवीनीकरण होता है उसे क्या कहते हैं? नवीनीकरण मिट्टियों का कहलाता है खादर प्रदेश, यानी नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है वो खादर प्रदेश कहलाता है, और पुरानी जलोढ़ मिट्टी जो होती है वो बागर प्रदेश कहलाता है। दोनों ही याद रखिए। राजस्थान का एकमात्र रेलवे स्टेशन कौन सा है जो आधा राजस्थान में है और आधा मध्य प्रदेश में आता है? ऐसा है झालावाड़ का भवानी रेलवे मंडी रेलवे स्टेशन जो है ये, तो राइट आंसर आपका एक नंबर सही। राजस्थान में नैरो गेज की एकमात्र रेल लाइन है वो किस जिले में है? तो ये राजस्थान के रेड डायमंड में यानी धौलपुर जिले में, बी आपका सही। और हुरडा सम्मेलन का आयोजन है वो किस वर्ष किया गया था? तो सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस को हुआ था। हुरडा एक जगह का नाम है भीलवाड़ा जिले में, तो भीलवाड़ा में हुआ था। सवाई जयसिंह के सेकंड के प्रयासों से और जगत सिंह सेकंड ने इसकी अध्यक्षता की थी। आप बताएंगे कि सबसे पहले ये किसके दिमाग का विचार था, सबसे पहले किसके माइंड में आया था कि मराठों के विरुद्ध हुरडा सम्मेलन होना चाहिए? मेवाड़ के एक शासक थे, नाम बता देना। राजस्थान में देश की पहली रेल बस सेवा की शुरुआत कहाँ से हुई थी? मेड़ता सिटी से। और राजस्थान के किस क्षेत्र में सड़कों की लंबाई है वो सबसे ज़्यादा है? तो ये जानते हैं पश्चिमी राजस्थान में, अरावली के पश्चिमी भूभाग में जो है सड़कों की लंबाई सबसे ज़्यादा है। सांभर झील को पर्यटन के क्षेत्र में किस नाम से पुकारा जाता है? सांभर झील जो कि जयपुर जिले में है, राजस्थान में खारे पानी की सबसे बड़ी झील, सर्वाधिक नमक का उत्पादन होता है और ये राजस्थान की रामसर साइट है। दूसरी पहली रामसर साइट है केवलादेव।
केवलादेव घना अभ्यारण्य जो है वो पहली रामसर साइट है और दूसरी रामसर साइट है सांबर झील। यहाँ पर एक मंदिर है लोक देवी का, आप कमेंट करके बताओ सांबर झील के पास में किस लोक देवी का मंदिर बना हुआ है। प्रसिद्ध स्मारक सुनहरी कोठी कहाँ पर है? सुनहरी कोठी है वो टोंक जिले में इब्राहिम ने बनवाया था। इसे पहले शीश महल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अगला है कि महाराणा प्रताप संग्रहालय है वो कहाँ पे बना हुआ है? तो महाराणा प्रताप संग्रहालय बना हुआ है हल्दी घाटी में, राइट आंसर आपका डी। और चित्तौड़गढ़ में प्रतिवर्ष जौहर श्रद्धांजलि समारोह कब, जौहर मेला कहाँ पर बढ़ता है? चित्तौड़गढ़ में। यह चैत्र शुक्ला एकादशी को इसका आयोजन किया जाता है, एक आपका सही। आंधी किसका नाम? आंधी किसे कहते हैं? आंधी एक खनन क्षेत्र का नाम है और कहाँ पर है? जयपुर जिले में। तो जयपुर जिले का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र है, उसका नाम है आंधी। जस्ते की मूर्तियों के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? जस्ते की मूर्तियां हैं जोधपुर की, सूर्यनगरी ब्लू सिटी की, बी आपका सही। और खेसला उद्योग के लिए प्रसिद्ध एक गांव है लेटा गांव। तो खेसला निर्माण के लिए लेटा गांव कहां पर है? लेटा गांव बना हुआ है जालोर में। अच्छा, जालोर का एक गांव है हरजी गांव। हरजी गांव किसके लिए प्रसिद्ध है? आप कमेंट करके बताओ फटाफट। और तरल हींग राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? तो तरल हींग के लिए प्रतापगढ़ प्रसिद्ध है और प्रतापगढ़ की थेवा कला भी प्रसिद्ध है। अगला है कि ललेन ट्रक कारखाना राज्य में कहाँ पे बना हुआ है? तो ये अलवर जिले में। जितनी भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, वृहत औद्योगिक इकाइयाँ है, वो राजस्थान के अलवर जिले में है। अगला है कि राजस्थान में शराब उत्पादन की वजह से राजस्थान का स्कॉटलैंड किस जिले को कहा जाता है? ये राजस्थान का अलवर कहलाता है। केसराय पाटन चीनी मिल है वो किस क्षेत्र में स्थापित है? केसराय पाटन बूंदी में, ये सहकारी क्षेत्र की है, ठीक है, सहकारी क्षेत्र की। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा सही आंसर। राजस्थान में सबसे पहले वनस्पति घी की फैक्ट्री कहां पर खोली गई थी? सबसे पहले खोली गई थी उन्नीस सौ चौसठ में और ये भीलवाड़ा जिले में खोली गई थी, डी आपका सही। वर्तमान में सर्वाधिक जो है हाईएस्ट जो वनस्पति घी के कारखाने हैं वर्तमान में है जयपुर जिले में। अगला है कि पावर पैक योजना का संबंध है वो किससे है? तो इसका है सौर ऊर्जा से संबंधित, राइट आंसर आपका बी। और जाखम बांध लघु पन विद्युत परियोजना राजस्थान के किस जिले में? तो आप जानते हैं जाखम बांध कहां पर है? जाखम नदी प्रतापगढ़ में बना हुआ है, तो वहीं पर यह परियोजना है, सी आपका सही। गिरल, गिराल नहीं है, ये गिरल है। तो गिरल ताप विद्युत परियोजना को पानी कहां से आता है? तो ये पानी जो है वो इंदिरा गांधी नहर से, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा सही आंसर। गिरल ताप विद्युत परियोजना जो है वो बाड़मेर में। अगला है कि इंदिरा लिफ्ट सिंचाई योजना किस जिले की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है? ठीक है, ये इंदिरा लिफ्ट सिंचाई परियोजना है, कंफ्यूज मत होना, इंदिरा गांधी का कोई लेना देना नहीं है इसमें, इंदिरा गांधी नहर वाले में। ये सवाई माधोपुर में है, डी आपका सही। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना किस जिले में है? सोम नदी का नाम है और कमला अंबा जगह का नाम है और ये डूंगरपुर जिले में है, तो सी आपका सही।
छापी सिंचाई योजना किस जिले की सिंचाई योजना है? तो ये झालावाड़ में आती है, झालावाड़ जिले में। राइट आंसर आपका एक नंबर। कटे हुए कान और जटा निम्न में से किसका परिचयात्मक प्रतीक है? तो ये जोगियों का है। कौन से? रावल जोगी का। सी आपका सही। अगला कि कचनार चौधरी का संबंध है वो किस खेल से है? कचनार चौधरी शॉटपुट से संबंधित रही हैं, एक आपका सही। चले कर्नल जेम्स टॉड ने हिंदू ओलंपस किसे कहा था? ये माउंट आबू को कहा था और माउंट आबू कहाँ पर है? सिरोही जिले में है। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ चौंसठ में, बी आपका सही। गरदड़ा वृहद पेयजल परियोजना राजस्थान के किस जिले में? गरदड़ा एक जगह का नाम है जो कि बूंदी जिले में है। और याद रखेंगे गरदड़ा जो है ये एक जगह है, पुरातात्विक स्थल है जो छाजा नदी के किनारे पर है, जहां से सबसे पहले हमें बर्ड राइडर रॉक पेंटिंग मिली थी। बर्ड राइडर रॉक पेंटिंग यानी पक्षी पर सवार मनुष्य का चित्र। दक्षिणी राजपूताना के छोटे राज्यों को एकीकृत कर हाड़ौती संघ बनाने का प्रस्ताव किसने दिया था? ये कोटा के शासक थे स्वतंत्रता के टाइम पर महाराव भीम सिंह, ये हाड़ौती संघ बनाना चाहते थे। डी आपका सही। जयपुर का कौन सा शासक कविताओं में अपना नाम बृजनिधि लिखते थे? तो बृजनिधि के नाम से कविताएं लिखते थे सवाई प्रताप सिंह, जिन्होंने हवा महल का निर्माण करवाया था। डी आपका सही। कोटा राज्य के संस्थापक कौन है? कोटा राज्य की स्थापना की थी माधो सिंह ने। आप बताओ किस मुगल बादशाह के टाइम पर इसकी स्थापना हुई थी, कमेंट कर देना। ओके, और अगला है कि कौन प्रसिद्ध राजस्थानी गीत एक युवती के सौंदर्य का वर्णन करता है? तो ये मूमल गीत है जो कि मूमल लोद्रवा की राजकुमारी थी। मूमल गीत भी है और मूमल चित्र भी है और मूमल राजकुमारी का नाम भी है, तीनों ही चीज याद रखिए। त्रिपुरा सुंदरी देवी का मंदिर कहाँ पे बना हुआ है? त्रिपुरा सुंदरी देवी का मंदिर है बांसवाड़ा जिले में, सी आपका सही। और किस हिंदू महीने में तेजा दशमी मनाई जाती है? तेजा दशमी आती है वो भाद्रपद माह में आती है। और वीर तेजा जी आपको याद ही है जिनका जन्म खरनाल में हुआ था, परबतसर में मेला भरता है, पनेर ससुराल है। चंपाकली आभूषण है वो शरीर के किस अंग में पहना जाता है? तो एक गर्दन का, गले का एक आभूषण है, सी आपका सही। अगला कि जयपुर में वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की थी? वर्धमान विद्यालय की स्थापना की थी अर्जुन लाल सेठी जी ने। ठीक है, इन्होंने ही कहा था कि अगर मैं सरकार की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को देश से बाहर कौन निकालेगा। इनमें से कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो मेहराब खां और जयदयाल जी ने किया था। राइट आंसर आपका सी। निम्न में से राजस्थान के कौन से क्षेत्र में थारपारकर नस्ल पाई जाती है? थारपारकर नस्ल पाई जाती है राजस्थान के पश्चिमी शुष्क क्षेत्र में। और एक बाड़मेर में मेला भरता है मल्लीनाथ पशु मेला, जहां पर थारपारकर नस्ल का ही क्रय विक्रय ज्यादा होता है। नाथरा की पाल खान जो है वो किस जिले में है? ये उदयपुर में। आप बताएंगे कि नाथरा की पाल से किस खनिज का उत्पादन किया जाता है, खनन किया जाता है।
राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सी तहसील में सहरिया जनजाति का घनत्व है? तो सहरिया जनजाति किशनगंज और शाहबाज बारह में निवास करती है। बारह में राजस्थान की एकमात्र जनजाति जिसे आदिम जनजाति समूह में शामिल किया गया है। कौन से वृक्ष की पत्तियों से बीड़ी का निर्माण किया जाता है? तो तेंदू पत्ते से, तेंदू वृक्ष के पत्तों से बीड़ी का निर्माण होता है। लूनी बेसिन राजस्थान के किस विस्तृत भू आकृति विभाग का एक हिस्सा है? तो लूनी बेसिन है पश्चिमी राजस्थान का। लूनी बेसिन वाले एरिया को ही गोडवाड़ प्रदेश भी कहते थे, गोडवाड़ी बोली भी है। आप बताओ कि गोडवाड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? निम्न में से कौन सा राजस्थान का पहला सुपर तापीय पावर प्लांट है? तो यह है सूरतगढ़ सुपर तापीय पावर प्लांट, राइट आंसर आपका सी। और इनमें से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो जो है, मसूर भी है, गेहूं भी है, गेहूं तो सर्वाधिक उत्पादन होता है रबी की फसल में, चावल नहीं है, तो सी आपका सही। अगला कि इनमें से कौन सा कृषि आधारित उद्योग नहीं आता? पापड़ भुजिया है, खाद्य तेल भी है, खांडसारी भी है, सीमेंट वाला जो है ये कृषि पर आधारित उद्योग नहीं है, तो राइट आंसर आपका बी। और इंदिरा गांधी नहर परियोजना का विचार सबसे पहले किसके माइंड में आया था? तो ये कंवर सेन जी के माइंड में आया था, राइट आंसर आपका बी। तो ये थे टॉप इक्यावन क्वेश्चंस और आपका स्कोर क्या है कमेंट करके बताओ। पहले भी बहुत सारे टेस्ट हमारे हो चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो ज़रूर आप लोग देखें ताकि रिवीजन अच्छे से हो। पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम पर मिलेगी, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। ये इंस्टाग्राम का लिंक है, तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं। ऐसा ही एक सुपर फास्ट टेस्ट हमारा राजस्थान पुलिस के लिए होता है, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। रात को डेली आठ बजे हम टॉपिक वाइज सीरीज करते हैं, तो ज्वाइन कर लीजिए ताकि रोजाना एक टॉपिक आपका कवर हो जाए, रिवीजन हो जाए। तो कर कीजिए लाइक शेयर और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.